हेलो फ्रेंड्स, आज हम, मैं आपके सामने इंग्लिश लिटरेचर के जो सेमेस्टर थर्ड है उसकी Syllabus और notes के रिगार्डिंग ये वीडियो बना रही हूँ। तो ये जो इंग्लिश लिटरेचर का Syllabus है, लेटेस्ट Syllabus है, पंजाबी यूनिवर्सिटी की वेबसाइट है जो, उस पर भी जाकर आप ये Syllabus है जो डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज हम बात करेंगे इंग्लिश लिटरेचर के थर्ड सेमेस्टर की, जो है चौसर से लेकर एटीन सेंचुरी तक का पीरियड। इसमें आपको सेक्शन ए है जो, उसमें सेक्शन ए में आपको कुछ कंसेप्ट्स आएंगे, कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट जैसे कि डेफिनेशन है, सेंस ऑफ ड्रामा है, drama and theatre, structure, characterization, stage direction, dramatic conventions, ठीक है। और स्टेज और ड्रामा के से रिलेटेड जो टर्म्स बनती हैं, जैसे कॉमिक रिलीफ क्या है, पैथोस क्या है, साइड और सोलिलॉकी, ये क्या है, इनको आपने एक्सप्लेन करना है। तो ये हमारे ए सेक्शन में बनते हैं। उसके बाद हमारे पास आता है बी सेक्शन, <clears throat> जिसमें हिस्ट्री है लिटरेचर की वो पूछी जाएगी और इसमें दो पार्ट्स होंगे। फर्स्ट में आपको हिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे, जैसे कि बी चौसर के टाइम में कौन सी मूवमेंट चल रही थी, चौसर के टाइम में रिफॉर्मेशन और रेनेसां कैसे आया, ड्रामे का इंग्लिश में ओरिजिन और राइज कैसे हुआ, मेटाफिजिकल पोइट्री पे नोट लिखो, है ना, नियो क्लासिकल लिटरेचर की क्या क्या विशेषताएं थी, राइज ऑफ नॉवल और रेस्टोरेशन कॉमेडी है जो, इन पे आपको notes आएंगे। ये सभी हैं जो, ये सभी मूवमेंट्स हैं जो ये हमारी चौसर से लेकर एटीन सेंचुरी तक के पीरियड को कवर करती हैं, तो उनसे रिलेटेड आपके साथ क्वेश्चन पूछा जाएगा। और फिर आता है हमारा इंपॉर्टेंट टेक्स्ट बी, जिसमें कुछ टेक्स्ट दिए होंगे, जैसे पार्डनर्स टेल है, एज यू लाइक इट है, डॉक्टर फॉस्टस है, पामेला है, the rape of the lock. ये वो टेक्स्ट हैं जो चौसर से लेकर एटीन सेंचुरी के पीरियड के टाइम में कुछ प्ले राइट्स द्वारा लिखे गए थे। जैसे पार्डनर टेल है वो चौसर ने लिखी थी, एज यू लाइक इट है शेक्सपियर का लिखा हुआ, डॉक्टर फॉस्टियस क्रिस्टोफर मार्लो का लिखा हुआ है। इसी तरह से पामेला और जो रेप ऑफ द लॉक है जो, ये अलग अलग जो हमारे राइटर्स थे उस टाइम पीरियड के में उन इम्पॉर्टेंट टेक्स्ट को इसमें Syllabus में प्रिस्क्राइब किया गया है। तो ये हमारा सेक्शन बी है जिसमें आपको दो पार्ट्स में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके बाद हमारे पास सी और डी सेक्शन है। सी सेक्शन में विलियम शेक्सपियर आता है, जिस जिसमें उनका जो प्ले है जूलियस सीजर वो लगाया गया है आपको, और सेक्शन डी में ओलिवर गोल्डस्मिथ का प्ले है जो शी स्टूप्स टू कॉन्कर वो लगाया गया। इसमें आपको लॉन्ग क्वेश्चन और शॉर्ट क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ये आपका Syllabus था। अब हम बात कर लेते हैं कि Syllabus में से क्वेश्चन कैसे आएंगे। देखिए जो हमारा ए पार्ट है जिसमें कुछ कंसेप्ट थे हमारे फर्स्ट, वो फोर होंगे, आपने उसमें से कोई भी टू करने हैं जो कि टेन मार्क्स के आएँगे, मतलब एक क्वेश्चन है जो फाइव मार्क्स का होगा। उसके बाद हमारे पास हिस्ट्री से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं चौसर से लेकर एटीन सेंचुरी तक के जो ए पार्ट में है वो सेवन मार्क्स के आएँगे और जो बी पार्ट में हमें टेक्स्ट पर प्रिस्क्राइब्ड किए गए थे वो आएँगे, वो हमें सिक्स मार्क्स के होंगे, मतलब थ्री मार्क्स का एक क्वेश्चन है जो उसमें से पूछा जाएगा। इसके बाद हमें जूलियस सीजर था प्ले, जूलियस सीजर प्ले में से एक long question, one passage for reference to context, जैसे कि प्रसंग सहित व्याख्या पूछी जाती है। तो इसमें आपने कुछ नहीं करना, आपको जो पैराग्राफ दिया गया होगा उसमें आपने ये लिखना है कि ये जो प्ले है वो <clears throat> जूलियस सीजर से लिया गया, इसको किस विलियम शेक्सपियर ने लिखा है, और उन लाइंस को पढ़ के आपको एक्सप्लेन करना है कि इन लाइंस में क्या बताया गया है। तो लॉन्ग क्वेश्चन है जो वो सेवन मार्क्स का है और जो जो हमारे पास पैराग्राफ होगा, पैसेज होगा, वो फोर मार्क्स का होगा। ये सेवन मार्क्स का लॉन्ग और फोर मार्क्स का हमारे पास पैसेज फॉर रेफरेंस है। इसी तरह से she stoops to conquer में है, एक ऐसे टाइप क्वेश्चन आएगा सेवन मार्क्स का और एक पैसेज आएगा फोर मार्क्स का। इसके अलावा हमारे पास सभी जो हमारा Syllabus है सेक्शन ए से लेकर सेक्शन डी तक, उसमें हमें शॉर्ट क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। जैसे कि हमारे प्ले हैं दोनों, उनमें से टू टू मार्क्स के एट क्वेश्चन है जो पूछे जाएँगे और हमारे पास जो ड्रामा से कंसेप्ट हैं वो एट मार्क्स के होंगे। और इसी तरह से चौसर से एटीन सेंचुरी तक का जो पीरियड है उसमें से टू को थ्री क्वेश्चंस पूछे जाएँगे सिक्स मार्क्स के। तो इस तरह से आपको शॉर्ट क्वेश्चन में कोई चॉइस नहीं होगी, पर लॉन्ग क्वेश्चंस में है जो वहाँ पे आपको चॉइस मिलेगी। तो ये था हमारा Syllabus. उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कि Syllabus कैसे उन्होंने डिवाइड किया है। ये हंड्रेड मार्क्स का पेपर है, इसमें seventy marks, seventy five mark पर जो ये क्वेश्चन पेपर आपका सेवेंटी फाइव मार्क्स का आएगा, ट्वेंटी फाइव मार्क्स की आपकी असेसमेंट है जो आपकी कॉलेज की तरफ से जाएगी, आपकी परफॉर्मेंस, आपके टेस्टेस, आपका जो भी मतलब देखकर उन्होंने वो असेसमेंट है वो लगानी है। तो इसके साथ रिलेटेड जो notes मेरे पास अवेलेबल है वो भी मैं आपको दिखाना चाहूँगी कि जो notes हैं वो भी आपको अवेलेबल होंगे। ये देखिए, ये हमारे थर्ड सेमेस्टर के notes हैं, ENGLISH LITERATURE FROM CHAUCER TO THE EIGHTEEN CENTURY। इसमें जैसे कि मैंने आपको Syllabus बताया है, Syllabus के अकॉर्डिंग ही, Syllabus के सीक्वेंस में ही आपको notes मिलेंगे। जैसे फर्स्ट सेक्शन है हमारा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट, तो उसमें आपको जितने भी क्वेश्चंस है, definition and sense of drama, जो आपको ये क्वेश्चंस आने हैं, सेंस ऑफ ड्रामा, ड्रामा में क्या है, उसके बाद ड्रामा एंड थिएटर, ये क्वेश्चन आएगा। लेंथ आपको पूरी मिलेगी आंसर्स की, स्ट्रक्चर क्या है, करेक्टराइजेशंस और characterization of drama, stage direction, dramatic convention, तो ये आपको सारा यहाँ पे मिलेगा। इसके अलावा जो हमारे पास चार आ, हमारे पास कॉमिक रिलीफ पे टर्म्स थी, पैथोज, असाइड, सोलिलॉकी, ये मिलेंगे। इसके बाद हमारा सेक्शन बी आता है जिसमें हिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे, जो कि हमारा पहला क्वेश्चन था रेनेसां एंड रिफॉर्मेशन। ये सेवन मार्क्स का आपको आना है, तो ये आपको पॉइंट्स के ज़रिए मिलेंगे। The origin and rise of drama, ये भी आपको ऐसे मिलेगा जैसे कि ओरिजिन और राइज ड्रामा कैसे आया, पहले मिराकल और मिस्ट्री प्लेज थे, फिर मोरालिटी प्लेज आए, फिर इंटरल्यूड्स आए, फिर रेगुलर ट्रेजिडीज शुरू हुई, रेगुलर कॉमेडी शुरू हुई, किसने पहले कॉमेडी लिखी, किसका पहला वर्क कॉमेडी था, किसका पहला वर्क ट्रेजेडी था, वो सब आपको इसमें मिलेगा। इसके बाद मेटाफिजिकल पोइट्री पे नोट है कि मेटाफिजिकल पोइट्री है जो वो किसने फाउंड की थी, उसका लीडर कौन था, वो पूरी एक्सप्लेनेशन आपको इसमें मिलेगी। इसके बाद हमारे पास चीफ करेक्टरिस्टिक है न्यू क्लासिकल लिटरेचर के कि न्यू क्लासिकल लिटरेचर का टाइम पीरियड क्या था, इसको क्या कहा जाता था, इसमें कौन कौन से राइटर्स आते हैं, क्या लिखते थे उस टाइम में, वो पॉइंट्स के ज़रिए आपको दिया जाएगा ताकि आपके ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स हैं जो वो आ सके। राइज ऑफ नॉवल, नॉवल है जो वो कैसे राइज हुआ, सबसे पहला नॉवल कौन सा लिखा गया, किस टाइम पीरियड में लिखा गया, किसने लिखा, कौन सा था, वो सारा आपको राइज ऑफ नॉवल जो है पूरी हिस्ट्री उसको उसकी आपको इसमें मिलेगी। उसके बाद रेस्टोरेशन कॉमेडी क्या है, इसको क्या कहते हैं, इसका मतलब क्या है, ये कौन कौन से राइटर हैं रेस्टोरेशन कॉमेडी के, वो भी आपको पॉइंट्स के ज़रिए मिलेंगे। इसके करेक्टरिस्टिक में इसमें क्या क्या चीज़ें लिखी जाती हैं। उसके बाद हमारे पास टैक्सेस हैं जी, पैडन्स टेल, ये स्टोरी है इनकी, पार्टनर टेल्स में क्या है। उसके बाद हमारे पास एज you like it की स्टोरी आएगी, डॉक्टर फॉस्टियस की स्टोरी आएगी, पामेला की स्टोरी है, और उसके बाद हमारे पास the rape of the lock की स्टोरी है। तो ये हमारे पास स्टोरीज़ हैं जो आपको फोर फोर मार्क्स की आनी है। इसके बाद हमारा सेक्शन सी है जिसमें हमें जूलियस सीजर शेक्सपियर का प्ले प्रिस्क्राइब्ड है। तो इसमें करेक्टर स्केच है जूलियस सीजर का जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ये सारा करेक्टर स्केच है, ये सेवन मार्क्स का क्वेश्चन आपको आना है। सेकंड क्वेश्चन है character sketch of Brutus. Brutus का करेक्टर स्केच बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो आपको पूरा जो है पॉइंट्स में मिलेगा। टाइटल है जो वो अप्रोप्रिएट है या नहीं, ये क्वेश्चन भी इम्पॉर्टेंट है। तो जो जितने भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट निकलते हैं। उसके बाद हमारा सेक्शन डी है शी स्टूप्स टू कॉन्कर, इसके थीम्स जो निकलते हैं वो क्वेश्चन लॉन्ग है, इसमें थीम्स वाला क्वेश्चन। और ये देखिए, उसके बाद heroism of Marlowe and Tony Lumpkin, तो ये दो करैक्टर्स हैं, उनके अंदर हीरोइज्म कैसे है वो बताया गया है। तो प्रोटैगोनिस्ट है मार्लो, ठीक है, तो उसके बारे में। उसके बाद हमारे पास सोशल एंड साइकोलॉजिकल कंट्रास्ट है, मतलब शी स्टूप्स टू कॉन्कर एक प्ले है जिसमें सोशल और साइकोलॉजिकल कंट्रास्ट पाया जाता है, इस पर भी क्वेश्चन बन जाता है, तो ये भी लॉन्ग क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है। देखिए तीन से चार लॉन्ग क्वेश्चन आपको जो है प्ले से रिलेटेड मिल जाएँगे। तो ये हमारा था बीए सेमेस्टर थर्ड के notes. उम्मीद है आपको अच्छे लगे होंगे। अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो आप मेरे को कॉल करके ऑर्डर दे सकते हैं। ठीक है, आपको एक सिंगल जो है सेमेस्टर के notes भी मिल जाएँगे। और अगर आप फर्स्ट, थर्ड और फिफ्थ के लेना चाहते हो दिसंबर एग्ज़ाम्स के लिए, वो भी अवेलेबल हैं। और अगर आप फर्स्ट से लेके सिक्स तक कंप्लीट notes लेना चाहते हो तो वो भी अवेलेबल हैं। आप कौन कौन सा भी जो सेमेस्टर है उसके notes आप ले सकते हो। आपको जैसे दिखाए गए हैं वैसे ही मिलेंगे। ठीक है जी, उम्मीद है आपको अच्छे लगे होंगे। तो अगर आप ऑर्डर करना चाहें तो आप मुझे फ़ोन करके ऑर्डर दे सकते हैं। Thank you, have a nice day. Next video में नेक्स्ट सेमेस्टर के साथ मिलेंगे।